शान्ति किसे नहीं चाहिए मानव युद्ध भी शान्ति के लिए ही करता है और संधी भी अब आप में से कुछ कहेंगे कि आगे बढ़ने के लिए सधा संघर्ष ठीक नहीं होता संधी का मार्ग ठीक है क्योंकि शक्तिशाली को प्रास्त करने के लिए हमारी भी शक्ति का छे होता है वो शक्ति जिसे हम विकास में लगा सकते हैं परन्तु शक्तिशाली से मित्रता करने से पूर्व क्या यह जान देना उचित नहीं कि शक्तिशाली का मंतव्य क्या है कहीं उस श्रंगर्ष से बचकर आप एक बड़े उत्पात को तो जम नहीं दे रहे हैं क्योंकि सर्प से मित्रता आपको शांती नहीं देती अपितु सर्प को अवसर देती है कि भविष्य में वो आपको डस सके विचार कीजिएगा राधे राधे